मॉर्निंग एवरीवन आज इस वीडियो में हम करेंगे अपनी 10th class की poem सेवन एनिमल्स और एनिमल्स जिसको लिखा है Walt whitman ने। Walt whitman कौन था? Walt Whitman was an American writer he was an essayist he was a journalist he was born in 1819 1819 में वो पैदा हुए और अठारह में उनकी मृत्यु हो गई। 1855 में उन्होंने सॉन्ग्स ऑफ़ माई सेल्फ लिखा और जिसमें एक poem थी पोइटिक कलेक्शन था लीव्स ऑफ़ ग्रास और यहाँ पर उनका पोइटिक विजन हमें इससे देखने को मिलता है कि वो किस, क्या सोचते थे, क्या उनका पोइटिक विजन था। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और इस animal poem के बारे में जानते हैं। इस poem में एनिमल्स इस poem में Walt whitman जो है, मैं आपको एक थोड़ा सा आइडिया देती हूँ इसके बारे में। Walt whitman जो है, वो बताएँगे हमें कि कैसे वो जानवरों को अच्छा समझते हैं बजाय ह्यूमन बीइंग को। ह्यूमन बीइंग्स मनुष्य जो है, वो मनुष्यों की तुलना जानवरों से करते हैं, जानवरों की तुलना मनुष्यों से कर रहे हैं और बताते हैं कि जो एनिमल्स हैं that are better than human beings और वो हमें कारण भी बताएँगे मेंशन करेंगे वो कि क्यों वो ऐसा सोचते हैं, क्यों वो ऐसा मानते हैं। तो अब चलिए आगे बढ़ते हैं। एचबीएससी बोर्ड के previous year question answers जो इस poem से हमेशा रिपीटेडली पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन है what is poet turning from ये बता सक, ये पूछा जाता है बार बार प्रश्न कि पोइट जो है इस poem में किससे मुड़ना चाहता है, किसकी तरफ़ से घूमना चाहता है और किसकी तरफ़ जाना चाहता है, ये भी पूछ लिया जाता है। तो दोनों ही क्वेश्चंस के आंसर में आप ये लिखेंगे the poet Walt Whitman poet जो है वो कौन है? Walt whitman है। और the poet Walt Whitman wants to turn from human beings यह मुड़ना तो चाहता है ह्यूमन बींग्स की तरफ़ से and he wants to live with animals तो अगर उसके आंसर में आपको यही लिखना है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार और फिर हम शुरू करते हैं, हम एक्सप्लेन करेंगे इसको कैसे क्या कुछ लिखा है, हमने क्या क्या चीज़ें लिखी हैं इसमें। तो take a screenshot now see mention three things that humans do and animals don't the main idea of the poem the animal तो सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन लिखेंगे। इंट्रोडक्शन में हम लिखेंगे कि the poem Animal is written by Walt Whitman ये poem लिखी है Walt whitman ने। In this poem poet compares animals with human beings उसके बाद हम poem के बारे में बताएँगे कि इस poem में क्या कुछ दे रखा है। In this poem the poet wants to live with animals इस poem में पोइट जो है वो चाहता है रहना एनिमल्स के साथ। He says that animals are better than humans वो कहता है कि animal जो होते हैं वो बेटर होते हैं, अच्छे होते हैं, ज़्यादा बढ़िया होते हैं ह्यूमंस की बजाय। Because क्यों कारण बताता है वो? वो कहता है कि नंबर एक तो they do they do not sweat और वाइन अबाउट their scenes, क्योंकि वो जो है अपने स्वेट नहीं करते, पसीना नहीं बहाते और रोते चिल्लाते नहीं हैं अपने पापों के बारे में। बट ह्यूमंस ऐसा करते हैं, but humans do that. Second है they do not lie awake in dark, वे जागते नहीं रहते रातों को। और but humans do that as they weep for their sins at night. जो इंसान हैं वो अपने पापों के लिए प्रायश्चित करते रहते हैं रात को, उनके पाप उन्हें सोने नहीं देते, लेकिन जो एनिमल्स हैं वो ऐसा नहीं करते। थर्ड है, थर्ड डिफरेंस है they do not worship, worship their ancestors. Ancestors होते हैं हमारे पूर्वज, हमसे पहले जो हमारे पूर्वज करते हैं।
ह्यूमन बीइंग्स ऐसा।
They are placid and self content. ये जो एनिमल्स हैं ये प्लेसिड होते हैं, प्लेसिड मीन्स होता है काम, शांत। ये शांत हैं और बिल्कुल सेल्फ कंटेंट है, अपने आप में मस्त हैं, लेकिन ह्यूमंस आर नॉट सो, लेकिन ह्यूमन बींग्स जो होते हैं वो ऐसा नहीं होते हैं। So the poet wants to live with animals, इसलिए जो पोइट है वो रहना चाहता है एनिमल्स के साथ। तो ये थी हमारी पोएम स्टूडेंट्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, वरना आप फिर से भूल जाएंगे। और मेरे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe it now. Thank you, have a nice day.